नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग अध्ययन करेंगे कि ritu ke Aadhar per fasle कितने प्रकार की होती हैं और कौन-कौन से होती हैं। तो ऋतु का मतलब वही मौसम के आधार पर। तो ritu ke Aadhar per फसलों को निम्न वर्गों में बांटा गया है। तो पहला खरीफ की फसलें। अब खरीफ की फसलें क्या होती हैं? तो यह फसल जून जुलाई यानी गर्मी व वर्षा ऋतु, यानी जून जुलाई का जो महीना होता है गर्मी और वर्षा ऋतु का ही होता है, कि महीने में बोई जाती है तथा ठंडी यानी अक्टूबर नवंबर में ठंडी पड़ने लगती है तो अक्टूबर नवंबर में काट ली जाती है, उसे खरीफ की फसलें कहते हैं। जैसे धान, मक्का, कपास, गन्ना तथा बाजरा आदि। यानी वैसा फसल जो मानसून के समय उगाया जाता है। मानसून का मतलब जब बारिश शुरू होती है तो उसे ही मानसून कहा जाता है। यानी कहते हैं लोग कि मानसून आ गया है, आ गया, यानी वही बारिश शुरू होने का समय। तो और बारिश शुरू वही जून जुलाई में ही होता है। तो वैसा फसल जो मानसून के समय उगाया जाता है उसे खरीफ की फसल कहते हैं। अगला इसमें जो है रबी की फसल। तो रबी की फसल, तो यह फसल जो होती है ठंडी में बोई जाती है, यानी ठंडी के मौसम में, जैसे नवंबर, दिसंबर, जनवरी, तो ठंड के मौसम में की जाती है, उसे रबी की फसल कहते हैं। रबी की फसल अक्टूबर नवंबर महीने में बोई जाती है तथा मार्च अप्रैल में काटी जाती है, जैसे गेहूं, सरसों, चना, मटर, आलू आदि। जायद की फसलें, तो जायद की जो फसलें होती हैं यह kharif fasal तथा रबी फसल दोनों के बीच में का जो समय बचता है उसमें यह उगाया जाता है और यह बहुत ज़्यादा समय का नहीं होता है, तीन या दो महीने का फसल होता है। उस फसल को जायद की फसल कहते हैं। जायद फसल मार्च से लेकर जून महीने के बीच में की जाती है, जैसे मूंग, मूंगफली, मक्का, तरबूज, खीरा आदि। अब इसमें एक नगदी फसल आ गया, तो यह क्या होता है? तो नगदी का मतलब जिसे जो किसान होते हैं वो तुरंत बेचकर पैसा कमा लेते हैं, यानी और कोई दूसरा इसमें नहीं है आशय, यानी डायरेक्ट इसे बेच दिया जाता है कंपनी कारखाना को। तो परिभाषा अनुसार देखिए कि नगद और व्यापारिक फसलों का आशय उन फसलों से है जो भोजन के लिए नहीं उगाई जाती बल्कि उन्हें बेचकर पैसे कमाए जाते हैं। जैसे यहाँ पर हम बताए हैं कि नगदी फसल यानी जिसे किसान तुरंत बेच दें, यानी जब फसल तैयार हो जाए तो उसे बेच दें और उन्हें पैसा मिल जाए, तो ही नगदी या व्यापारिक फसल होता है। ऐसे फसल जिसमें फसल का उत्पादन केवल बेचने के उद्देश्य से करते हैं उसे नगदी फसल कहते हैं। ऐसे फसलों की कृषि इसे बेचकर लाभ कमाने के उद्देश्य से किया जाता है, जैसे गन्ना, कपास, चाय आदि। ये जो है कंपनी कारखाना को बेच दिया जाता है।